सो आज की इस video में आपको बताने वाला हूं कि IPPB यानी कि दोस्तों India Post Payment Bank में आप beneficiary add kaise करेंगे और दोस्तों किसी को भी beneficiary add करके पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो दोस्तों कैसे करेंगे, मैं आपको इस video में complete process step by step करके बताने वाला हूं। यानी कि दोस्तों आप India Post Payment Bank में beneficiary add करके किसी का भी बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो दोस्तों कैसे कर सकते हैं, मैं आपको इस video में complete process step by step करके बताने वाला हूं। तो चलिए doston शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या होगा, India Post Payment Bank के मोबाइल बैंकिंग को ओपन कर लेना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एम पिन डालकर लॉगिन कर लेना। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे Indian Post Payment Bank application को ओपन कर लिया और दोस्तों एम पिन डालकर मैं लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन होने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों आपको करना क्या है, अपने यहाँ पर beneficiary add करना है, उसके बाद बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा ट्रांसफर करना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा मोर का, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा मोर का। तो दोस्तों आपको करना क्या है, इस मोर पे ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों इस मोर के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन आ जाएगा। अब दोस्तों अपना beneficiary add करना है, किसी का भी बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड करना है, उसके बाद उसी के बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर करना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैनेज बेनिफिशरी लिखा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों मैनेज बेनिफिशरी पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे यूपीआई एक लिखा हुआ है, एक दोस्तों यहाँ पे account plus IFSC code यहाँ पे लिखा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है, अपना यहाँ पर पहले यूपीआई ऐड करना चाहते हैं तो यूपीआई पे क्लिक करेंगे। अगर दोस्तों यहाँ पे अकाउंट नंबर के थ्रू beneficiary add करना चाहते हो अकाउंट प्लस आईएफएससी कोड लिखा हुआ है, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे अब दोस्तों नीचे में एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऐड न्यू बेनिफिशरी, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐड न्यू बेनिफिशरी लिखा हुआ है, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों ऐड न्यू बेनिफिशरी पे आप क्लिक करेंगे, अब जिस बंदे का यहाँ पे beneficiary add करना चाहते हैं, यानी कि दोस्तों अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको ऐड करना चाहते हैं, उसका यहाँ पे डिटेल आपको डाल देना है। सबसे पहले बेनिफिशरी नेम डालना है, उसके बाद बेनिफिशरी का निक नेम डाल देना है, उसके बाद दोस्तों आपको अकाउंट नंबर डाल देना है। निक नेम डालने के बाद दोस्तों अकाउंट नंबर डाल देना है। फिर से दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, री अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। जैसे ही दोस्तों आप री अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको डाल देंगे, अब दोस्तों आपको नीचे में सर्च आईएफएससी कोड आपको डाल देना है। यहाँ पे आपको आईएफएससी कोड याद है तो डाल देंगे, अगर नहीं है तो यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन दिखा है, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं अपना पूरा डिटेल यहाँ पे डाल देता हूँ, उसके बाद दोस्तों कंटिन्यू पे मैं क्लिक कर, जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे पूरा डिटेल यहाँ पे डाल चुका है, नाम, निकनेम, अकाउंट नंबर और दोस्तों आईएफएससी कोड। अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, इस कंटिन्यू के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों इस कंटिन्यू पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपको रिव्यू दिखाया जाएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख लेंगे आपका जो भी अकाउंट नंबर है यहाँ पे आपको सब चीज़ दिखाया जाएगा। तो अगर आपका यहाँ पे सब चीज़ सही है तो दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा कंफर्म का, नीचे में आप देख सकते हैं, इस कंफर्म पे ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों कंफर्म पे आप क्लिक करेंगे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, यानी कि दोस्तों India Post Payment Bank में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को डालकर नीचे में सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। चलिए मैं अपना यहाँ पे ओटीपी डाल देता हूँ। जैसे ही दोस्तों मैं ओटीपी डालकर नीचे में सबमिट के ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ, आपका बेनिफिशरी यहाँ पे ऐड हो जाएगा। चलिए मैं अपने यहाँ पे ओटीपी डाल दिया। अब दोस्तों नीचे में सबमिट का ऑप्शन दिखा है, सबमिट पे मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही सबमिट पे मैंने क्लिक किया, अब दोस्तों यहाँ पे दिखाई दे रहा है Beneficary Add सक्सेसफुली, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और बेनिफिशरी का जो भी नाम होगा यहाँ पे शो करेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं Beneficary Add सक्सेसफुली दिखाई दे दिया है, ठीक है। अब दोस्तों अगर इस Beneficary Add किए हुए इसको पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो दोस्तों नीचे में लिखा हुआ है सेंड मनी now, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों सेंड मनी now पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। चलिए मैं यहाँ पे सेंड मनी now पे क्लिक करता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे आपको उसके ये पूरा डिटेल आ जाएगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है, सब चीज़ सही है तो दोस्तों आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना। जैसे ही दोस्तों आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको बोल रहा है जिसका भी यहाँ पे Beneficary Add किया उसका उसको कितना अमाउंट यहाँ पे ट्रांसफर करना चाहते हैं, मनी ट्रांसफर करना चाहते हैं, उसका अमाउंट यहाँ पे डाल देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना, उसको अमाउंट यहाँ पे चला जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप Beneficary Add कर सकते हैं India Post Payment Bank में और उस Beneficary Add करके पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों video पसंद है, video पसंद है video को लाइक एंड शेयर जरूर।